तो टाक्सर वेल्स में आपका स्वागात है मैं हिमांचु कुमार आज हम बात करेंगे कुछ ब्रेकिंग्स हैं CSBank और आज ब्लैक फ्राइडे भी है उस पे भी हम छोटा सा एक अपडेट पहली चीज आज एक ब्लैक फ्राइडे की तरह आज का दिन रहा क्यों क्योंकि मार्क आज का दिन ब्लैक फ्राइडे था और कह सकते हैं कि बहुत बड़ी टर्बुलेंसी इंडिया के लिए साथ के सांथ यस बैंक एक सबसे बड़ी प्राइब्लम हो गई है यस बैंक और उसमें एक अच्छी बात यह है कि अभी आर्भी ने थोरी दर पहले यह अनौंस किया है कि उसके रियक कंस्रक्शन यानि उसको फिर से रिवाइब करने की कोशिस की जाएगी और उसके लिए उन्होंने रिकंस्रक्शन प्लान भी लॉंच कर दिया है उन्होंने बहुत क्लियर कहा है कि अगर जिसका भी पैसा यस बैंक में परा वो परिशान ना हो बैंक उसके लि तूटके पांच रुपे 55 पैसे तक गया और जो बंद होगा 16 रुपे 50 पैसे पे बंद होगा यानि कि अगर मार्केट की भी बात करें तो बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट रही साथ के साथ है GST कॉंसिल की भी मीटिंग थी वहां पे भी बात की गई कि किस तरह से इंपूट क्रेट पर प्रॉब्लम क्रियेट क्या जा रहा है किस तरह से इंपूट क्रेट पे जो प्रॉब्लम चल रहे है उसको रिज्वाल करने की कोसिस की जा जो सबसे इंपॉर्टेंट आज का पूरे दिन में रहा वो Yes Bank की रहा, साथ के साथ Yes Bank में ये भी Yes Bank को कहा गया कि 50,000 की capping है उससे ज्यादा पैसा नहीं निकाल सकते हैं, साथ के साथ Yes Bank में ये भी management की तरफ से आया है कि अगर आपको कोई problem है तो आप नियर इस branch में जाके बात कर सकते हैं, चीजों को resolve करन 2020 launch किया है, जिसमें उन्होंने बहुत तरह की बाती की गए, share capital and reconstruction, उसके अलामा alteration भी कर रहे हैं, constitution और board of director, वो अलग अलग पॉइंट पे उन्होंने feedback लेनी की कोसिस किये हैं, साथ के साथ अगर हम एक चीज़ और बात करें, तो market का as down होनी की वज़ा से लगबग 3.5 lakh क्रो रूपीय का market में नुखसान हुआ, तो आज के लिए इतना ही हम daily इस तरह के update लाने की कोशिस करेंगे और market के बारे में बताने की कोशिस करेंगे कि क्या क्या हुआ, पूरे दिन की चर्चा साम में आपको हम बताएंगे, तो आज के लिए इतना ही, बहुत भ along धन्यवाद, Thank you.